Bihar में JDU ने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है। JDU ने 12 सिटिंग सांसदों को टिकट दिया है। 6 पिछड़ा और 5 अति पिछड़ा को JDU का टिकट मिला है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, इस बार JDU ने 4 नए चेहरों को मौका दिया है और JDU ने 12 सिटिंग सांसदों को टिकट दिया है। और ये लिस्ट भी आपके स्क्रीन पर, जहां बिहार में JDU ने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी कर दी है और JDU ने 12 सिटिंग सांसदों को टिकट दिया है। 6 पिछड़ा, 5 अति पिछड़ा को JDU ने टिकट दिया है। 1 महादलित, 1 मुस्लिम, 3 सवर्ण उम्मीदवारों को मैदान में JDU ने उतारा है। JDU की लिस्ट में 2 महिलाओं को भी टिकट है और इस बार JDU ने 4 नए चेहरों को मौका दिया है। सिवान से विजया लक्ष्मी को उम्मीदवार बनाया है। किशनगंज से मुजाहिद आलम JDU के उम्मीदवार। तो सीतामढ़ी की अगर बात करें तो सीतामढ़ी से देवेश चंद ठाकुर को टिकट दिया गया है। मुंगेर से ललन सिंह को टिकट, गोपालगंज से आलोक कुमार को टिकट दिया गया है। तो JDU में मची भगदड़ के बीच पार्टी ने आज उम्मीदवारों का ऐलान आखिरकार कर दिया है। शिवहर से लवली आनंद, सिवान से विजय लक्ष्मी, तो वाल्मीकि नगर से सुनील कुमार को टिकट दिया गया है। तो बड़ी खबर आपको इस वक्त की बता रहे हैं। और JDU ने 12 सिटिंग सांसदों को टिकट, 6 पिछड़ा, 5 अति पिछड़ा को JDU का टिकट, 1 महादलित, 1 मुस्लिम, 3 सवर्ण उम्मीदवारों को टिकट मिला है। JDU ने उम्मीदवारों की लिस्ट कर दी है। अब देखिए उम्मीदवारों की लिस्ट में किसका किसका नाम है वो भी आपको बताते चले। शिवहर से लवली आनंद और 2019 में यहां से रमा देवी बीजेपी की कैंडिडेट थी। मुंगेर से बात करें तो ललन सिंह JDU के कैंडिडेट 2019 में भी रहे हैं। सीतामढ़ी से देवेश चंद्र ठाकुर, सुनील कुमार JDU से 2019 में थे। और सुपौल से दिलेश्वर कामेत, किशनगंज से मुजाहिद आलम, पूर्णिया से संतोष कुशवाहा, तो बांका से गिरधारी यादव को टिकट दिया गया। बांका से गिरधारी यादव 2019 में भी कैंडिडेट थे JDU के। भागलपुर से अजय मंडल, मधेपुरा से दिनेश चंद्र यादव, वाल्मीकि नगर से सुनील कुमार कुशवाहा और सुनील कुमार JDU के उम्मीदवार 2019 में भी थे। गोपालगंज से आलोक कुमार सुमन को यहां से टिकट मिला है। तो जहानाबाद की अगर बात करें तो चंद्रशेखर चंद्रवंशी, झंझारपुर से रामप्रीत मंडल, नालंदा से कौशलेंद्र कुमार, तो सिवान से विजय लक्ष्मी। और आपको बताते चले तो जहानाबाद से चंद्रेश्वर चंद्रवंशी और सिवान से विजय लक्ष्मी, सिवान से कविता सिंह 2019 में JDU की कैंडिडेट थी। तो JDU के उम्मीदवारों की ये लिस्ट जारी कर दी गई है। JDU के 16 सीटों पर कैंडिडेट्स के नाम और एक एक कर नाम भी आपको बता रहे हैं। तो गठबंधन के तहत गया और काराकाट की सीट पहले ही JDU के हिस्से से हटा ली गई थी। और खबर पर अधिक अपडेट के साथ संवाददाता सर्वेश हमारे साथ जुड़ गए। सर्वेश, देखिए काफी समय से इंतजार था और आज 16 कैंडिडेट्स की लिस्ट जो है वो जारी कर दी गई है। सबसे पहले बताएं इस लिस्ट में क्या कुछ खास रहा है।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि Nitish Kumar लगातार जातीय जनगणना की बात लगातार कहते रहे हैं। जातीय आधारित गणना भी उन्होंने बिहार में कराई। निश्चित तौर पे ये काफ़ी काबिल गौर करने वाली बात है कि जिस तरीके से उन्होंने टिकट बंटवारे में इस खास जाति समीकरण का ध्यान रखा है वो काफ़ी अहम है, क्योंकि अति पिछड़ों की बात करें, पिछड़ों की बात करें, अल्पसंख्यक की बात करें या सवर्णों की बात करें, हर जाति वर्ग के लोगों को टिकट दी गई है। दो महिलाएं भी हैं जिनको टिकट मिली है। तो इस तरीके से कहा जाए तो हर वर्ग को एक तरह से कहा जाए तो सामंजस्य इसमें देखने को मिलता है हर वर्ग का। और जहां तक बात की जाए उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की, तो bharat 24 लगातार इस बात की तस्दीक कर रहा था कि ये उम्मीदवार हो सकते हैं। संभावित जो सूची थी वो पहले ही bharat 24 ने अपने दर्शकों को बताई थी और एक तरह से आज फिर से एक बार bharat 24 की खबर पे अब उस लिस्ट पे, सूची पे मुहर लगी है। जहां तक बात की जाए जिन लोगों को टिकट मिली है उसमें कई ऐसे चेहरे हैं जिनको दोबारा JDU ने रिपीट किया, लेकिन चार ऐसे चेहरे हैं जिनका टिकट काट दिया गया। चाहे बात कर ले कविता सिंह की या बात कर ले फिर आपको मैं बताना चाहूंगा कि कविता सिंह के अलावा सुनील कुमार पिंटू और विजय मांझी के साथ महाबली सिंह, ये चार नाम ऐसे हैं जिनका टिकट कटा है, क्योंकि दो सीट ऐसी है जो गठबंधन की वजह से दूसरे दलों के पास चली गई है और दो सीट ऐसे हैं जैसे सिवान की बात कर लें या फिर आप सीतामढ़ी की बात कर लें, इन दो सीटों पर JDU ने अपना उम्मीदवार बदला है। तो एक तरह से कहा जाए तो तमाम जो कवायद है कहीं ना कहीं कोशिश यही है कि 40 की 40 सीटें इस बार जीती जाएं, क्योंकि पिछले बार 2019 के लोकसभा चुनाव में तकरीबन 39 सीटें, माफ़ कीजिएगा 39 सीटें सीधे तौर पे एनडीए खाते में आई थी और एक सीट पे कांग्रेस की जीत हुई थी, किशनगंज की सीट। तो इस बार कोशिश यही है कि 40 की 40 सीटें जीती जाएं और एनडीए का हाथ मजबूत किया जाए।
और सर्वेश, जिनका टिकट कटा है, पार्टी ने क्या सोचकर टिकट काटा और कौन से समीकरण को अब इस वक्त बैठाने की कोशिश की गई है?
रंजना, देखिए, विजय लक्ष्मी जो कि आरएलएसपी उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी जो राष्ट्रीय लोक मोर्चा अब उसका नाम हो गया, उसके वहाँ पे जो उनके प्रदेश अध्यक्ष थे उनकी पत्नी है और पहले माना जा रहा था कि वो JDU से ही राष्ट्रीय लोक मोर्चा में शामिल हुए थे और उनकी पत्नी को टिकट दिया गया है। कविता सिंह का टिकट काटा गया। कविता सिंह बाहुबली वहाँ के अजय सिंह की पत्नी बताई जा रही है। और एक तरह से जिस तरीके से आपने देखा होगा महागठबंधन में खरमास के महीने में अशोक महतो ने शादी की और शादी करके अभी 2 दिन 3 दिन पहले उन्होंने शादी रचाई और अपनी पत्नी को महागठबंधन से टिकट दिलवाया। तो ठीक इसी तर्ज पे कभी कविता सिंह को भी अजय सिंह ने कविता सिंह के साथ अजय सिंह ने शादी की थी और खरमास महीने में और उनको टिकट मिला था। लेकिन कविता सिंह का टिकट इस बार काट दिया गया है क्योंकि माना यह जा रहा है जो सर्वे किए कराए गए हैं पार्टी की तरफ से उसमें माना यह जा रहा है कविता सिंह वहां पर अगर इस बार उनको लड़ाया जाता तो हो सकता था कि वो सीट लूज कर जाती JDU, जैसा कि JDU नेताओं का कहना है। महाबली सिंह की बात करें तो काराकाट की सीट क्योंकि अब राष्ट्रीय लोक मोर्चा के खाते में आ गई है तो इसलिए वो सीट JDU को छोड़नी पड़ी है। गया की सीट विजय मांझी की अगर बात कर लें तो वो सीट हम के पास चली गई, जीतन राम मांझी वहां से उम्मीदवार है, तो ऐसी परिस्थिति में वो सीट भी छोड़नी पड़ी है। सुनील कुमार पिंटू जो कि JDU से बगावत करके बीजेपी की तरफ अपना रुख कर चुके थे और जब एनडीए की आपस में तालमेल नहीं हुई थी, जब नीतीश कुमार एनडीए से बाहर थे तब की ये बात है, उस वक्त से ही सुनील कुमार पिंटू विरोध कर रहे थे JDU का और वो एक तरह से उनके विरोध की वजह से ही उनका टिकट काटा गया है। और देवेश चंद्र ठाकुर जो कि विधान परिषद के सभापति भी हैं, उनको वहां से टिकट दी गई है। तो निश्चित तौर पे JDU ने तमाम समीकरणों को देखते हुए और जो विनिंग कैंडिडेट हैं उनको एक तरह से देखते हुए इस बार अपनी सूची जारी की है।
बिल्कुल, देखिए लवली आनंद शिवहर से JDU प्रत्याशी होंगी, हालांकि ये तो बहुत पहले तय हो गया था और बाहुबली आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद को शिवहर से मौका दिया गया है।
रंजना देखिए, शिवहर से आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद को मौका देने के पीछे बात सीधे सीधे ये समझ लीजिए कि रमा देवी जो कि एक बाहुबली पूर्व विधायक पूर्व मंत्री बृजबिहारी प्रसाद की पत्नी थी, उनका टिकट काटा गया है। उनका टिकट कटा इसलिए है क्योंकि ये गठबंधन की वजह से यह सीट जो है सीतामढ़ी की सीट पहले बीजेपी के पास थी, लेकिन इस बार यह सीट JDU के खाते में आ गई है और वैसी परिस्थिति में JDU ने अपने कोटे से लवली आनंद को टिकट देकर वहां से उम्मीदवार बनाया जाता है। राजपूत बहुल इलाका है वो और वहां से माना जा रहा है कि लवली आनंद वहां से अच्छे मार्जिन से जीत हासिल कर सकती है। यही वजह है कि आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद को इस बार JDU ने अपना उम्मीदवार बनाया है। हालांकि रामा देवी बीजेपी से पिछली बार चुनाव जीती थी, जो कि यह सीट अब इस बार गठबंधन की वजह से JDU के खाते में आ गई है, इस वजह से लवली आनंद को वो सीट मिली है।
ठीक है, चलिए तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।